Dry Air Cleaner इस ट्रैक्टर में Dry Type Air Cleaner का इस्तमाल किया गया है Dry Type Air Cleaner इस bonnet के अंदर की और स्थित है आईए इसे साफ करने की पक्रिया समझते हैं Dismantling bonnet का लॉक खोले और इसे उपर उठाएं एर क्लीनर के कवर पर लगा हुआ ये डस्ट अन्लोडर वाल्व है इसे समय समय पर इस प्रकार दबाएं और इसमें एक कत्वे धूल मिट्टी गिरा दें फिल्टर बॉडी का कवर खोलें इसे खोलने के लिए ये तीनों लॉक खोलें कवर को इस प्रकार खीच कर बाहर निकाल दें अब पेपर फिल्टर एलिमेंट को खीच कर इस प्रकार बाहर निकाल दें अब सिफ्टी कार्ट्रिज को खीचें और बाहर निकाल दें जरूरत पढ़ने पर पेपर फिल्टर एलिमेंट को इस प्रकार अंदर से बाहर की और हवा मार कर साफ करें सिफ्टी कार्ट्रिज को भी सर्विस के दावरान इसी प्रकार अंदर से बाहर की और हवा मार कर साफ करें फिल्टर बॉडी के अंदर के हिस्से को कपड़े से अच्छी तरह साफ करें कवर को भी अंदर से साफ कर लें ये फिल्टर बॉडी पे लगा हुआ एर फिल्टर क्लॉक सेंसर है फिल्टर चोक होने पर सेंसर इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर में लगे फिल्टर क्लॉग वार्णिंग इंडिकेटर को आन कर देता है असेंबली सेफ्टी कार्ट्रीज के खुले हुए सिरे को अंदर की तरफ रखते हुए फिल्टर बॉडी में इस प्रकार बैठाएं इससे हर 800 घंटे पे बदला जाना चाहिए अब इस पीपर फिल्टर एलिमेंट को बैठाएं इसे बैठाते हुए ये सुनिश्चित करें कि इसका पीपर कहीं से फटा हुआ ना हो और सीलिंग रिंग भी कहीं से कटी हुई ना हो इस फिल्टर एलिमेंट को फिल्टर बॉडी पे इस प्रकार बैठाएं ध्यान रखें इसे हर 400 घंटे की सर्विस पे बदल दें अब फिल्टर बॉडी में कवर बैठाएं ध्यान रखें फिल्टर बॉडी तथा कवर पे बने इस तीर के निशान को आपस में मिलाते हुए कवर बैठाएं अब तीनों लॉग द्वारा इसे लॉग कर दें ये सुनिश्चित करें कि फिल्टर बॉडी से लगा इस होस पाइप का क्लैम भी पूरी तरह से कसा हुआ होना चाहिए अब बोनेट को बंद कर दें यदि ट्रैक्टर का इस्तमाल ज्यादा धूल मेट्टी वाले वातावरण में हो रहा हो तो पेपर फिल्टर एलिमेंट और सेफटी कार्ट्रेज को जरूरत अनुसार जल्दी बदला भी जा सकता है धन्यवाब